आपके शरीर के लक्षण सब कुछ बयां कर देते हैं। आप पर क्या बीत रही है सब कुछ बता देते हैं। अगर आपके शरीर में ये लक्षण मौजूद हैं, होने लगे अचानक, तो कोई आपको बद्दुआ दे रहा है, कोई आपको कोस रहा है, कोई आपकी बुराई कर रहा है, ऐसा आपको मानना चाहिए। क्या है ये लक्षण, जानिए आज के वीडियो में। हम हैं एस्ट्रोलॉजर और वास्तु कंसल्टेंट dr uma Shree. ऐसे ही जानकारी आपके लिए लाते हैं। जानकारी पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट सेक्शन में ओम नमः शिवाय और जय माता दी अवश्य प्रेषित करिए। आइए आज का वीडियो प्रारंभ करते हैं जो आपके बहुत काम आने वाला है। मित्रों, ऐसा बहुत सारे लोगों के साथ होता है जो उनको पसंद नहीं करते हैं, लेकिन प्रशंसक होने का नाटक करते हैं, हितैषी होने का नाटक करते हैं और बल्कि उनको वो व्यक्ति पसंद ही नहीं है, लेकिन उनका बस चले तो उसको क्या सज़ा दें ये उनको मालूम नहीं होता है। लेकिन परिवार की खुशियों के लिए वो नाटक करते हैं हितैषी होने का, और ये आपको भली भांति मालूम चल सकता है अगर आपके जीवन में ये घटनाएं अक्सर हो, हो रही हों। पहला लक्षण है आपकी आंखें भारी होना। अगर अचानक से आपकी आंखें भारी होने लगे तो समझो आपको कोई कोस रहा है, बद्दुआ दे रहा है और आपकी भयंकर बुराई कर रहा है। दूसरा लक्षण है सिर भारी होना। अगर अचानक आपका सिर भारी हो जाए तो ये बहुत बड़ा लक्षण होता है कि आपको कोई कोस रहा है, क्योंकि जो आपको पसंद नहीं करता है वो बहाने से बैक बाइटिंग करता है और ये बहुत प्रमुख लक्षण है अगर आपके जीवन में ये ऐसा होता है। अगर चलते चलते आपकी चप्पल मुड़ जाए, ये प्रमुख लक्षण होता है अगर आपको कोई कोस रहा है या आपकी निंदा कर रहा है। अगर आपकी भूख कम हो गई है तो ये प्रमुख लक्षण है कि कोई आपकी निंदा कर रहा है। अचानक से आपको बेचैनी अनुभव हो तो इसका बड़ा कारण है कि कोई आपको कोस रहा है। अगर अचानक से आपको समझ में ना आए कि क्या करना है, आप चाहते क्या हैं और क्या बोल रहे हैं, ये प्रमुख लक्षण होता है कि आपकी भयंकर निंदा हो रही है, कोई आपकी चुगली कर रहा है। अब कोसना, चुगली करना या बुराई करना जीवन का आवश्यक हो, अंग हो गया है। जिन लोगों को और कोई काम नहीं होता वो ऐसे रिश्तेदारों के या ऐसे पड़ोसियों की निंदा करना चालू कर देते हैं जिनको पसंद नहीं करते हैं। आपके हितैषी भी हो सकते हैं, आपके दोस्त मिलने जुलने वाले भी हो सकते हैं। इससे कैसे बचा जाए, इसका उपाय भी बताते हैं। अगर आप फटे पुराने कपड़े पहनते हैं तो नए कपड़े और धुले हुए कपड़े पहनना चालू कर दीजिए।
नमक डालकर स्नान करना चालू कर दीजिए, आपकी ये समस्या मिट जाएगी। नहाने के पानी में इलायची डालकर स्नान करें, आपकी नेगेटिव एनर्जी दूर हो जाएगी। नेगेटिव एनर्जी विशेष रूप से आपके विचारों में ही होती है। कोई आपकी बुराई नहीं करता हो तो आप ऐसा महसूस करते हैं, अगर ये सच है तो, क्योंकि बुराई और निंदा तो होती ही है हर किसी की। इसको अपने दिल पर नहीं लेना चाहिए और इसको पॉजिटिव ले लेना चाहिए कि अपने अंदर क्या संशोधन करें जिससे आपको किसी की निंदा या चुगली या बुराई ना सहनी पड़े। इसके लिए मेडिटेशन भी आप कर सकते हैं। मेडिटेशन से आपको बहुत लाभ होता है। ओम की चैंटिंग करना चालू कर दीजिए या ओम की चैंटिंग यूट्यूब पर सुनना चालू कर दीजिए, आपको लाभ होने लगेगा। प्राणायाम करिए, दीर्घ श्वास लीजिए और छोड़िए, इससे भी आपको फ़ायदा होता है। घर में कंटिन्यू गायत्री मंत्र का जाप करना चालू कर दीजिए, सुनना चालू कर दीजिए, आपको लाभ होगा। घर से टूटा पुरान टूटा और पुराना सामान फेंकते रहें। घर के डस्टबिन और टॉयलेट हमेशा साफ़ रखें, वॉश बेसिन साफ़ रखें। अगर सर्दी में नहाना संभव ना हो तो हाथ मुंह धोकर कपड़े अवश्य चेंज कर लीजिए। टॉयलेट जाने के बाद कपड़े ज़रूर चेंज करिए। इससे नकारात्मक प्रभाव आप पर नहीं पड़ते हैं और आप सकारात्मक चिंतन करने लगते हैं। आपको ऐसे लोगों से सावधान रहना चाहिए, लेकिन अपने आप को भी संशोधित करना चाहिए, क्योंकि कहीं आपके अंदर ही तो नेगेटिव अप्रोच नहीं है, कहीं आप ही तो मन से उनके बारे में बुरा नहीं सोच रहे हैं। इसको संशोधित करिए, फिर आपकी समस्या तुरंत मिट जाएगी। आज का वीडियो आपको कैसा।